जैश्री राधे, पुजैश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रनाम यह प्रसंग गीता प्रेस कल्यान पत्रिका से लिया गया है भगवन नाम ही उद्धार का उपाय है जिनकी जिव्वा एक बार भी भगवन नाम गुण का उचारण नहीं करती जिनका चित एक बार भी भगवत चर्णार विंद का स्मर्ण नहीं करता जिनका मस्तक एक बार भी श्री कृष्ण के चर्ण कमलों में प्रनत नहीं होता या जो एक बार भी भगवत सेवा का व्रत नहीं लेते उन दुष्टों को मेरे पास लाया करो अपने दूतों से यों कहकर यम्राज भगवान से प्रार्थना करने लगे कि हे प्रभु हमारे दूतों ने जो बिना जाने दोश किया है उसको आप छमा करें यह अजामिल के इतिहास के बारे में बताते हुए मलयाचल पर बैठे हुए अगस्त मुनी ने भगवान की पूजा करते हुए कहा इस पर श्री आचारे चर्ण लिखते हैं कि इस इतिहास को यदि कोई वैशनव कहता तो इसके सत्य असत्य पर बड़ी टीकाएं होती परन्तु अगस्त मुनी तो शैव थे जब उन्होंने भगवन नाम महात्मे का प्रतिपादन किया तब कोई क्या कह सकता है एक बात और ध्यान देने की है अगस्त मुनी ने जब यह इतिहास कहा उस समयवे भगवान की पूजा कर रहे थे और शालिग राम जी की मूर्ती उनके हाथ में थी इससे यह सिद्ध होता है कि अगस्त मुनी ने भगवान को हाथ में लेकर यह बात कही कि यही सिद्धान्त सर्वता सत्य है इसमें कुछ भी रुपांतर नहीं है इस इतिहास से यह निश्चित हो गया कि भगवान नाम ही इस कलिकाल में जीवों के उधार के लिए सबसे उत्तम उपाए है परंतु इस नाम का प्रियोग पापों के नाश करने में नहीं करना चाहिए भला चीटियों को मारने के लिए कभी तोप लगाई जाती है साधारन पापों की निवरत्ती के लिए भगवान नाम का प्रियोग क्यों एक आदमी ने एक शेर पाल रखा था शेर जब तरह से उसके वश में था वह आदमी किसी राजा के यहां नोकर रहा एक दिन राजा की सवारी जा रही थी वह आदमी भी अपने शेर को लिए सवारी के साथ था इतने में एक बोराहा कुत्ता आया राजा ने उस मनुष्य को आग्या दी कि इस कुत्ते पर अपना शेर छोड़ दो उसने कहा महराज यह नहीं होगा मैंने कुत्ते पर छोड़ने के लिए शेर नहीं पाला है यदि आप किसी मत्त गजेंदर पर इसे छोड़ने को कहते तो मैं अवश्य छोड़ता इसी प्रकार भगवन नाम का भी साधारन पाप नाश के लिए प्रियोग नहीं करना चाहिए नाम तो प्रिय से प्रिय वस्तु है इस नाम से भगवान की स्मृति होती है जब किसी अपने प्रिय को मनुष्य भूला हुआ होता है और कोई दूसरा पुरुष सहसा उसका नाम लेता है तो उसे अपने प्रिय की स्मृति हो जाती है और उस स्मृति से उसे बड़ा आनंद होता है जब जगत के प्रिये पदार्थों की नाम के द्वारा स्मृती होने पर ऐसी अवस्था होती है तब श्री कृष्ण की स्मृती में तो बड़ा ही आनन्द होना चाहिए श्री कृष्ण के समान प्रिये और कौन होगा जब तक उस परम प्रिये का पता नहीं लगता तब ही तक दूसरी वस्थों में प्रिये लगती है श्री कृष्ण नाम में प्रिती होने पर जब उसके माधुर्य से कुछ परिचे हो जाता है तब फिर इन लोकिक गंदी बातों की ओर मन भूल कर भी नहीं जाता अटैव भगवन नाम स्मर्ण भगवत प्रिती के लिए ही करना चाहिए वैशनवों को तो पाप निव्रति के लिए भी भगवन नाम नहीं लेना चाहिए इसमें कोई संदेह नहीं कि भगवन नाम पाप नाश करने में सबसे अधिक समर्थ है नामों से पापों का जितना नाश होता है उतना पाप महापापी भी नहीं कर सकता परन्तु इस अधिकार को पाकर इसका दुर्पयोग कदापी नहीं करना चाहिए कि पाप करते चलो और नाम लेते चलो यह रीती बहुत बुरी है पाप कर चुकूं फिर नाम ले लूँगा इस विचार से नाम लेना एक नाम का अपराद है इसका कोई प्रहशित नहीं है अतैव पाप करने में या पापों की निवर्ति में भगवन नाम का प्रयोग नहीं करना चाहिए और नैच्छनिक अल्प ग्राम में सुखों के लिए ही भगवन नाम लेना चाहिए भगवन नाम तो उस नित्य निर अतिशय पर्मानंद भगवत सरूप की प्राप्ति के लिए लेना चाहिए जो मनुष्य जीवन का परम उद्देश्य है जैश्री राधे जैश्री